प्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल महिला तुफान और मैं हूँ महिला दोस्तो आज का मेरे टॉपिक है एक मध्यल परिवार की लड़की का दर्द एक मिदिल क्लास फ्रैमली से विडियों करती हूँ एक लड़की का दर्द आखे भींडी रहती है दिल भी कराहता है पर सस्व्राल वाले चाहते हैं हम हस्ते विशारा काम करते हैं कैसे ये संभव है हर लड़की का एक सपना होता है जो जुरूनी लड़की होती है जो लाइफ में कुछ करना चाहती है कि पापा मैं भी पढ़ूंगी आगे बढ़ूंगी मुझे पढ़ाओ लेकिन हर एक लड़की के पिता सभी के पिता नहीं पढ़ाते हैं पढ़ लेकर क्या करोगी बेटा आखिर तो तुम्हें ठाना ही बनाना है घर ही समभालना है नहीं पापा मैं पढ़ना चाहती हूँ मैं कुछ करना चाहती हूँ नई बेटा तुम ससुराल में ही जाकर पढ़ना जो करना है वहाँ ही करना हमारी जिन्दी छमता है जितनी क्यापिसिटी है हमने पढ़ा दिया अब हम दहेज के पैसे जोड रहे हैं और उससे तुम्हे ससुराल पहुचाना है हमें तुम्हें दूसरे गर बेजना अपने घर हम नहीं रख सकते हैं ये रिति रिवाज है ये समाज है ऐसा करकर बाबुन ने हमसे पीछा चुडा लिया और हम पहुच गएं ससुराल ससुराल में गुहार लगाई कि बाबु जी मुझे पढ़ना है सजन जी मुझे पढ़ना है मेरे स्वामी मेरे परमेश्वर मुझे पढ़ना है सासु मा ने कहा पढ़ने का इतना ही लगन था तो साधी क्योंकि मैके में ही क्यों नहीं पढ़ लिया सस्राल में भला कोई पड़ता है बच्चे कोन समालेगा धर कोन समालेगा खाना कोन बनाएगा इस तरह से विटिया जो है मैं के में भी पिश जाती है सस्राल में भी पिश जाती है सपने उसके कहीं खो जाते है तिल कराहता रह जाता है दर्द सिस्की में रह जाती है जुनून की आग तमन्ना की आग दिल में ही रह जाती है पूरा जीवा में इसी दर्ण उसका दीट जाता है फिर कभी किसी दोस्त ने देखा तो कहा तुम वही हो जो पढ़ने में इकनी तेज सी हुस्यार थी क्या कर रही हो आग बड़ी ही बुझे बुझे मन से करती है या अपने आपको सम्हालते हुए करती है मैं एक अच्छी मा हूँ मैं अच्छी बेटी हूँ मैं एक अच्छी बहु हूँ मैं यही कर रही हूँ यही मेरी पहचान है तो एक बेटी है मध्यम पढ़िवार की जिसके सपने थे वो अपने सपनों को छोड़ कर एक अच्छी बेटी एक अच्छी मा और एक अच्छी बखू बन जाती है अपनी पहचान उसकी कुछ करने की, कुछ बनने की, केरियर बनाने की खो जाती है यही है एक मीडिन प्लास फैमिली की लड़की का दर्द वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें दोस्तों एक मीडिन प्लास लड़की कर दर्द नहीं असल में ये मेरे अपने दिल की आवाज है, जजबात है और ये सच्चाई है कि हम जो हैं मैके में भी अपने सपने पूरे नहीं कर पाते कुछ डुडी बादी परफ्राओं के चलते हैं और ससुराल में भी नहीं कर पाते हैं बहुत वक्त बीत जाता है फिर हमें बहुत देर हो जाती है हमारे सपने तूट तूट कर हमारी आखों के सामेड़ी बिखरते हैं और हम उन्हें समेटे रखते हैं लेकिन काम्यामी हमसे को सुदूर है दोस्तों ये वीडियो में बहुत दिल से बना रही हूँ अगर ये मेरी बात किसी लड़की की दिल तक पहुंसती है तो आप कुछ ज़रूर जो करना चाहते हूँ वो कर लो अपने लाइफ में और आगे बहू आज की वीडियो मतरित नहीं ठेंक्स बाच मेरी जय गिल जय भायरत